नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खन्ना उम्योपैथिक क्लीनिक केस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस विशाई की जिससे मैं समझता हूँ कि युवा पीड़ी और जो मध्यम उमर की पीड़ी है वहाँ बहुत जादा ग्रसित है जी हाँ बात करेंगे नर्वसनेस की नर्वसनेस वाह स्थिति हो गई है कि लगभग मैं समझता हूँ कि हर व्यक्ति कहीं नर्वस है और जब आप नर्वस होते हैं तो आपके हौसले में कमी आती है और जब आपके हौसले में कमी आती है तो आपकी जीत में कमी आती है तो आप बेचैनी एंजाइटी के डिसार्डर और पैनिक अटेक्स शुरू हो जाते हैं यहाँ जो panic attacks होते हैं इसका बड़ा detrimental बड़ा ही खतरनाक effect होता है आपके जीवन में negative effect होता है हम आपको बताएंगे साथियो nervousness को दूर करने की आपके anxiety disorder को दूर करने की आपके panic attacks को खत्म करने की 10 कारगर homeopathic दवाएं वहाँ दवाएं जो आपके anxiety disorder को खतम करके आपके जीवन को खुशाल और बेहतर बनाएंगे यूँ तो जो यहाँ nervousness होती है बड़ी common बात होती है बड़ी समानिसी बात होती है लेकिन जब यहाँ अपनी उस समानिस्टिती को पार कर जाती है तो यहाँ आपको anxiety और panic attacks लाती ह इसके तमाम symptoms होते है nervousness के जिसमें की जब वेक्ति nervous होता है तो उसका पेट खराब हो जाता है नर्वस होता है वेक्ति तो उसका palpitation उसकी धड़कन बढ़ जाती है उसको पसीना आने लगता है उसको ठकान आने लगती है कमजोरी आने लगती है इस तरह के तमाम symptoms होते है नर्वसनेस के तमाम कारण हो सकते हैं, आज तक मेडिकल साइन्स में नर्वसनेस क्यो आती है, इसका कोई ठोस बात नहीं है, बहुत लोग जो ब्रेन मेर्ट नीरो टांस्मिटर्स होते हैं, कई स्कॉलर उससे गटना को जोड़ते हैं, कुछ लोग इस्टितियों से नर्वसने हैं लेकिन नर्वसनेस है और खास दौर से हमारे आज की उवा पीड़ी में एक हतासा है एक घबड़ाठ है तो इसको ठीक करने की होगो पैठी में बहुत कारकर दबाए हैं हम आपको बताएंगे 10 ऐसी कारकर दबाएं जो आपके इस नर्वसनेस को खत्म करेंगी और आपको स अच्छान पहुचा सकते हैं लेकिन यह सई है कि वहा पीड़ी आज बहुत नर्वस है बहुत घबड़ाई हुई है एक मन में कौर्टू हल हर समय बना रहता है तो शायद यह वीडियो आपके लिए बहुत कारगर होगा बताते हैं आपको नर्वसनेस को खत्म करने की यानि केलेडियम वह अस्तिती की दवा है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा नर्वस रहता है इतना नर्वस रहता है कि वहां कोई भी डिसीजन नहीं ले पाता कहीं नहीं जा पाता बंद कमरे में रहता है और कहिए वह अखवार को जो है वह उसका गोला बनाने लगे उसको मोड के या इस तरह की हरकत करने लगे, तो अगर आप में नर्वसनेस महसूस होती है, तो आप एक बार केलेडियम ट्राय कर सकते हैं, केलेडियम इस्टीम नर्वसनेस की बहुत कारगर दवा है, यह आपकी नर्वसनेस को दूर कर देगी, केलेडियम का पेसेंट को इतना नर्वस होता है, कि वह अपनी परचाई को देखके भी नर्वस हो जाता है, अपना जो शैडो पड़ता है, फर्च पर या दिवाल पर उसको देखके नर्वस हो जाता है, तो अगर इस इस्टिती की आपकी नर्वसनेस हो, तो इसको ठीक करने क कि हुमियोपैती में निश्चित दवा कैलेडियम है आप कैलेडियम 30 लेकर अपनी समस्या को दूर कर सकते हैं खास्तोर से हमारी इववापीडी जो की छोटी छोटी बात वह आजकल परिशान हो जाती घबढा जाती है तो उनकी घबढा आज दूर करने की हुमियोपैती में दवा क्यालीडियम है एक स्थिति सातियों किसी को आ सकती नर्वसनेस में कि उनको कुछ भी सैटिस्फाई नहीं कर सकता है आप उनके लिए कुछ भी ला दिजे लेकिन वो सैटिस्फाई नहीं होंगे तो अगर यह स्थिति हो कि मरीज हर समय घवडाया रहता है नर्वस रहता है और डिस्सटिस्फाईट रहता है तो उसको ठीक करने की होग्योपेथी में बहुत कारकर दवा है क्रियो जोटब आप क्रियो जोट थर्टी दो दुबून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दवा मन के आपके इस तरह की उल्धन को दूर करेगी आपको भेतर करेगी और जो आपके डिस्सटिस्फाईट्शन की स्थिति इसको खतम करके आपके जीवन को संतुष्टी की ओर ले एक स्थिति साथियों आती है नर्वस पेशेंट में कि नर्वस पेशेंट मार पीट को उतराते हैं वो लोगों को मारने पीटने लगते हैं लडाई करने लगते हैं जगडा करने लगते हैं वहां बहुत नर्वस होते हैं तो अगर यह स्थिति यह साथियों तो इसको ठीक क के फासले पर वहां हर वेक्ति ले सकता है इसको कि लड़ाई जगरे मारपीट की आदत हो मारपीट करने लगता हो दुबला पतला हो कमजोर हो और उसे गर्वी बहुत लगती हो तो अगर यहां सिम्टम साप में है और आपके मन में नर्वस नेशिया कवड़ाट बनी हुई है तो आपकी number one drug of the choice इस इस्थिती के लिए आयोडम है इसको आप वीकली लेकर स्वासला प्राप कर सकते हैं फिर साथ हो एक इस्थिती आती है किसी को हो सकती है और खास दोर से हमाई छात्रों को होती है कि वो एक्जाम देने गए उससे पहले उनको पॉटी आ गई डायरिया आ गया यूरीन आने लगी इस तरह की नर्वसने सो गई तो अगर आपको एक्जाम जाने से पहले नर्वसने से घबढ़ात है तो इसको ठीक करने की नंबर एक दबाव में उपैथी में आर्जिंटम नाइट्रिकम है आप आर्जिंटम नाइट्रिकम थार्टी दो दो बू आते हैं कि आप लगातार दुखों का पहार तूट पड़ा और आप नर्वस हो गए तो अगर यहां इस तिती हो कि आप में बहुत जादा मिंटल इग्जर्शन रहा हुआ आपको समय खराब रहा हो और अब आप नर्वस हो जाते हो या कोई ऐसा हासा ट्रॉमा हुआ हो जि खतम करेगी आपको मेंटल इग्जर्शन से जो ठकान आई है उसको खतम करेगी मन की घबढ़ाहट को दूर करेगी और आपको स्वस्त करेगी अच्छी दवा है तो अगर कोई डाइबिटिक पेशेंट है और उसको नर्वसनेस पहुँ जल्दी आती है तो उसको ठीक करने की नंबर एक दवा अच्छी फॉस है एक इस्तिती साथियों आती है नर्वसनेस्यानी घबढ़ाहट में कि आप बहुत ज्याज़ा नर्वस है आप कहीं आते जाते नहीं है आप पानी तक पीना नहीं होता और डलनेस, डिजीनेस, ट्रावजीनेस रहती है तो अगर यह इस्तिती आप में हो कि आपको डलनेस, डिजीनेस, ट्रावजीनेस और वीकनेस कमजोरी बनी रहती हो और उस इस्तिती में आपके नर्वसनेस्यान गबढ़ाट को दूर करने की बहुत कारगर दवा है जलसीमियम जलसीमियम हर उस मरीज के लिए बहुत कारगर दवा है जिसको हर वक्त कमदोरी का एसास रहता हो प्यास उसको बिल्कुल ना लगती हो तो अगर आप में डलनेस, टिजीनेस, ट्राउजीनेस, वीकनेस तो चार्च इंटम है और आपको प्यास नहीं लग रही और आपको हर समय नर्वसनेस यानि घबढ़ाट रहती है तो उसकी बहुत कारगर दवा जलसीमियम है जलसीमियम उन हर चात्रों की भी बहुत कारगर दवा है नर्वसनेस की तो एक्जाम जाने से पहले जिनको बहुत घबढ़ाट होती है अगर एक्जाम जाने से आपको घबढ़ाट हो रही है एक्जाम फेस करने से तो उसकी दवा जलसीमियम है इसी दवा इसकी आज इंटम नाइट्रिकम भी है लेकिन जलसी में इसकी अच्छी दवा है एक इस्टिती सातियों आती किसी में नर्वस नेश की कि आप किसी भारी बीमारी से गुजरे हो और अब आप उसके बाद नर्वस हो गया हो खास तोर से टाइफाइड फीवर जैसे बैक्टिरियल डिजीज से तो अगर यहाँ सुटिती आप में हो साती हो तो इस सीस्टिती को भी ठीक करने की होमिएपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कैस्टेरियम आप कैस्टेरियम 30-22- nu दिन में 3 बा ले सकते हैं यहाँ दवा जो आप भारी बीमारी या सिखने से निकले हो और अब आप नर्वस हो गए हो या मन घबडाता हो तो उस मन की घबडाहट को भी दूर करेगी और आपके दिमाग को स्ट्रॉंग बनाके या कैस्टेरियम नाम की दवा आपको स्वास्तलाप देगी फिर साथियों कि स्टिती आती है किसी में आ सकती है खास्तोर से महिला या पुरुस में कि जब महिला को लगता है कि पुरुस उसको हर समय वाच कर रहा है या पुरुस को लगता है कि महिला उसे हर समय वाच कर रही है और कई लोग उसके पीछे लगा दिये और उसके मन में इस रहे, मन में घबडाट रहे, तो उसको ठीक करने की हुम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है, और दवा का नाम है कोलोसिंथ, कोलोसिंथ हाटी दो दो बून दिन में तीन बार हर वहाव व्यक्ति ले सकता है, जो व्यक्ति घबडाता हो कि दूसरे की उस पे नजर है, और इस पेट पकड़ के जुखना पड़े, तो भी वा कोलोसिंथ लेके उस पेट दर से आराम पा सकता है, एक इस्थिती सातियों आती है, हम लोगे घर के बच्चों में छोटी उमर की जो लड़किया होती है, या लड़कियों में, कि वहाँ बहुत नर्वस हो जाती है, तो अगर घर में बच्ची आया लड़किया बहुत नर्वस हो जाएं, और बेचैन यानि रेस्टलेस हो जाएं, तो उसको ठीक करने की होमियोपेटी में बहुत कारगर दभा है, एपिसमेलिफिका, आप एपिसमेल थाटी दो दो उन दिन में तीन बार ले सकती है, अगर आपको जादा आप में होती हो, यहनि बेचैनी होती हो, रेस्टलेस्नेस होती हो, घवड़ाहट होती हो, तो आपके मन की घवड़ाहट पूरी तरह से दूर होगी और आप स्वस्थ होंगे, आपकी टरग अप दो चोईस एपिसमेल है, एपिसमेल के मरीश को प्यास बहुत कम लग सकता, अगर म्यूजिक सुन लिया तो आत्मर्तिया के लिए चला जाएगा, बार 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 बस वो दर्वाजा कई बंद हो गया, तो वो भी उस कोल जाने है, तो अगर उसको इतनी जाता घवड़ाहट होती हो, नर्वसनेस हो जाती हो, किसी भी आवाज से, तो उसको ठीक कर ने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दवा है, नैट्रम कार्बोनिकम, आप नैट्रम कार्ब 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं, यहाँ दवा आपके मन की उल्यहन को भी दूर करेगी, मन की घवड़ाहट को भी दूर करेगी, नर्वसनेस को खतम करेगी, और आपको जरा-जरा से शोर से भी परिशान हो जाते हैं, परिशानी खतम करके आपको मेंटली स्वस्त बनाएगी, तो अगर आपको आपको अवाजों से दिकत है, तो एक पार आप नैट्रम कार्ब ले सकते हैं, दो सो पावर में, यहाँ दवा आपको स्वास्त लाब देगी यह ऐसी उमीद है, फिर साथियों एक दवा, जो एक नमबर एक दवा, एक मुख्य दवा भी है, कलेडियम के साथ, जो दूसी दवा है, जिसको नमबर एक दवा उम्यों पैती में क्लैसिफाई करा जा सकता है, नर्वसनेस की, वहाँ आप सब जानते हैं, और वहाँ है काली काली फॉस, अगर काली फॉस का जिक्र ना हो, तो यह वीडियो अधूरा रहेगा, तो अगर आपको नर्वसनेस है, आपको नीन नहीं आती है, डलनेस बनी है, डिजीनेस बनी है, घबड़ा हाट होती है, और डर लगता है, तो आप काली फॉस 6X पावर की 4 टेबलेट सकते हैं, यहाद आपकी नर्वसनेस को दूर करके आपको स्वास्तलाब देगी, एक स्थिती सातियों किसी में आ सकती कि आपको बहुत नर्वसनेस और गबड़ाट रहती हो, और आपको नीन ना आती हो, और आपको लक्ष और मंजिल मिलती भी अपनी तो आपको खुशी न तबाहे कौफिया, कुरूडा, आप कौफिया 200 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले ले, वो हर व्यक्ति जिसको कि अपनी सफलता पे खुशी नहीं होती है, नींद नहीं आती है, और मन में नर्वसनेस और गबड़ाट बनी रहती है, फिर सातियों कि स्थिती आत ख़ू जाती है, तो वह बहुत नर्वस हो जाता है, एक happy गबड़ा जाता है, तो अगर इस अस्थर की आप में घबड़ाट ही आपके घर में किसी के परिवार महलेर ले रिस्तेदार जानने वालों, किसी के मन में फिर और है नर्वस रहती हो, तो तो उसको दूर करने की हो उम्योपैती में बहुत कालकरण दबा है, लैक कैन, लैक कैन थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप उस हर्मरी इसको दे सकते हैं, जो कि इतना घवडाता है, इतना नर्वस रहता है कि पढ़ा रहता है, यह लेटा पढ़ा रहता है, पसा पलंग बिस्तर है जोड़ता है, तो ऐसे व्यक्ति को बिस्तर से उठाने, उसकी नर्वसनेस को खत्म करने, उसके होसले को बढ़ाने, उसकी घवडार को कम करने, और इस बेदर दुनिया इसलिए कह रहा हूं कि आज कल व्यक्ति को व्यक्ति का लिहाज नहीं बचा, बहुत कम ऐसा होता है, श वेक्ति जो पलंग पर पड़ा रहता है उसके लिए दबा लैक कैन है एक साथियों किसी के स्थिति आ सकती है जो कि काफी लोगों के आ सकती है और बहुत कॉमन होती है कि आप इरीटेबिल बहुत है आपके मन में नर्वसने से गबढ़ाट है और आप जो है बहुत जल्दी इ नर्वसने परनी हुई है तो उससे को ठीक करने की बहुत कारगर दबा है नक्स वोमिका नक्स वोमिका थाटी दो दो बून दिन में तीन बाद ले सकते हैं आप अगर आप को छोटी छोटी चीजों से परिशानी हो जाती हो उससे आप लड़ने लगते हो सपोस करिये आप आप लड़ने में कोई स्टूल आ गया अब स्टूल रास्ते में रखा है साब यही क्यों यहां रखा है यह आपकी कहीना कि नर्वसने से अगपड़ाट है और इसको ठीक करने की बहुत कारगर दबा सातियों है नक्स वोमिका आप नक्स वोमिका एक बार लेकर देखें और और आप इसके फायादे का ऐसास करें फिर साती होई किसी मईलाया पूरुश के सामने कि उसके परिवार में उसका साथी या पार्टनर गुजर गया हो हस्बेंट का बाइक गुजर गई ह ह कहा पने गुजर गया हो और उसको शेक्ष्ट्र Tsch तो यह स्टिति अगर है कि आप फिरिकल लिलेसन ना बना पा रहे हैं क्योंकि आपके साथ ही इस डुनिया में नहीं रहा और उससे आप गृव्ड या नर्वस रहते हों तो अगर यह स्टिति हो तो इसको दूर करने की ऄमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कोनियम मैक कुलेटर कोनियम मैक 30-1-EM power में अब टीन कुलाक 55 मिनिट के फासले पर वीक ली ले सकते हैं यहाँ दवा आपको जो sexual pleasure नहीं मिल पा रहा है और उससे आप परिशान हैं नर्वस हो गएं घबडा रहें तो यहाँ दवा आपकी उस परिशानी में कहीं न कहीं मदद करके आपको जहनी तोर पे आराम देगी एक इस्तिती साथियों आती है बहुत मरीजों में जिनको नर्वसनेस और घबडाहाट रहती है और वो किसी चीज से खुश नहीं होते है तो अगर यहाँ इस्तिती हो कि उनका चाहे कोई लक्ष पूरा हो जाए चाहे उन्हें कुछ मिल जाए चाहे उन्हें अलादीन का चिरा ले सकते हैं यहाँ दवा आपके मन की उस गबडाहाट और उल्जन और नर्वसनेस को खतम करेगी जो आप बिल्कुल आपके सुभाव में शामिल हो गई है आपको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा और मैट लीजे आपको सब कुछ अच्छा लगने लगेगा आपके मन की कि नर्वसनेस और गबडाहाट बिल्कुल खतब हो जाएगा फिर साथ यह इस्तिति किसी में आ सकती है कि बिल्कुल इक्स्टीम पे उन्होंने उनको नर्वसनेस और गबडाहाट है उन्होंने परिशानी क्रिएट करी लड़ घगड लिए सब कुछ कर लिया उसके बाद व अगर ऐसी स्थिती हो कि जिसमें ये स्टीम्स पे काम हो कि गुस्ते हुए तो इत्ते हो गए, सांत हुए तो ऐसे हुए कि बिल्कुल सांत हो गए अगर इस तरह के इस्टीम्स पे काम हो तो और आपके मन में नर्वसने से घबराट हो तो उसको ठीक करने की उम्योपैती में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है कैमफोरा आप कैमफोर 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं अगर आपके इस्टीम्स की दिक्कत है यानि पहले जोस में आए तो बहुत है जोस में आ गए और उतरे तो बिलकुल ही उतर गए तो अगर ऐसी स्थिती है तो उस स्थिती में आपके नर्वसने से घबराट को दूर करने की बहुत कारगर दबा कैमफोरा है ये साथियों कोई दबाएं थी नर्वसने से यानि घबराट को खतम करने की आजकल जैसा मैंने का युवार पीडी में या बहुत बड़ी समस्या हो गई है एक पहले का जओर था कि बहुत दंदार लोग हुआ करते थे दंदार इंदसन कहीं भी जा कि अपनी धाग जमाल लेते थे उनमे कोई नर्वसने से नहीं होती थी अंजान आदमी बड़े से बड़ा दिकारी हो बड़े से बड़ा डॉक्टर हो बड़े से बड़ा कोई लॉयर हो बड़े से बड़ा कोई भी व्यक्ति हो उसको फेस कर लेते थे लेकिन आप इस बात को हो सकता है जहां तक हम से इतबार करेंगे कि अब वो बात नहीं है आज कि हमारे बच्चे घबडाते हैं उनमें कोई बोलनेस नहीं बची वो किसी सरकारी विभाग में चले जाओ तो कोने में जाके बैट जाते हैं और ये सोचते हैं कि कोई पैसे के लेन देन वाला घूद दे बरने वाला मिला तो उसको पैसा दे के अपना काम करा ले उनमें इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो अधिकारी तक जाके अपनी बात रख सके अधिकारी सभी अधिकारी बेइमान नहीं होते हैं अगर वो अपनी बात को अधिकारी तक रखे तो हो सकता है बिना पैसे दिये भी उनका काम हो जाए लेकिन ये जो नर्वसने से गबड़ा आट है ये हमारी युवाई पीड़ी को बोल्ड नहीं होने देती है आप कपड़े पहिंदे में बोल्ड हो सकते हैं अपने घर के दायरे में बोल्ड हो सकते हैं जो चीज आपके हाथ में आप उसको दिखाने में बोल्ड हो सकते हैं, लेकिन इस्टेंजर्स को फेस करने में आप आज बोल्ड नहीं हैं, तो यहाँ दवाएं हैं नर्वसनेस की, इन दवाओं में से आप अपने सिम्टम तलास के अपने भला कर सकते हैं, एक बात साथियों आपको यहाँ वीडियो पसंद आया हो, अगर आपके मन में साथियों कोई क्वेरी हो, तो आप नीचे दिये गए, नंबर पर अपनी क्वेरी को वाट्सैप कर सकते हैं, या फिर हमारे यूटूब नोटिक्वेशन पैनल में आप अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं, हम कोशि आपके मारे दोनी कैनल में साथियों क्रिफ से एमारे यूटूब नोटूब के दिया हो, इस आपके मारे आपके मारे यूटूब को वाटूब कर दो कर दो